नमस्कार दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि गिलहरे की पीट पर तीन धारिया क्यों बनी होती हैं। और कभी आपने ऐसा बुट्टा भी खाया है जो रंग बिरंगा दिखता है और दोस्तों एक ऐसा कीड़ा भी है जिसकी केमत 50 लाक रुपे से जादा है। दोस्तों ऐसे ही अमेजिंग फैल्ट के बारे में बताएंगे वीडियो पर बने रहें और वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें चलिए जानते हैं नमबर वन दोस्तों माना जाता है कि गिलहरी की पीट पर जो तीन धारिया बनी है वह भगवान राम के आशिरुआद के कारण है धरसल जव लंका पर आकरमन के लिए राम से तू बनाया जा रहा था तब एक गिलहरी भी इस काम में मदद कर रही थी उसके सम से मतलगभग 63 लाक रुपे है नमबर ठ्री रंग ब्रंगा बुट्टा दोस्तों यह बुट्टा अमेरिका में पाया जाता है और इसे गिलास जैम कॉर्ण कहते हैं अमेरिका में रंग ब्रंगे बुट्टे की खेती की जाती है यह खाने में उतना ही सवादिष्ट होता है जितना दिखने में खूबसूरत है नंबर फोर एक पिच्छू छे दिनों तक अपनी सास को रोक सकता है और एक साल तक बिना खाने के रह सकता है दुनिया का सबसे बफ़धार कुता माना गया है जिसने अपने मालिक की मोत के बाद अंतिम सास तक एक ही जगे पर खड़े होकर उसके लोटने का इंतजार किया था 6. हमारी नसो में खून 400 किलोमेटर परती घंटे के रबतार से दोड़ता है और पूरे दिन में लगभग 96 किलोमेटर दोरी तै करता है 7. ओस्टेलिया के रेगिस्तान में रहने वाला एक मैंडक साल में 11 महीने जमीन के अंदर सोता है वह बारिस के कुछ दिनों में ही जमीन से उपर आकर खाता पीता है और अंडे देता है नमबर एट पानी की नाओ को सबसे पहले भारत में ही बनाया और चलाया गया था नोका या नाओ का विसकार लगभग 6,000 वर्स पुरा सिंदी घाटी की सब्वेता की समय ही हुआ था नमबर नाइन दोस्तो बिच्छो के 3.7 लेटर जहर की केमत 266 करोड होती है बिच्छो का जहर पेथी उपर पाये जाने वाला सबसे महंगा लिक्विड है नमबर 10 दुनिया की पहली एंबुलेंस दोस्तो दुनिया की पहली एंबुलेंस कुछ ऐसी दिखाई देती थी दोस्तो यहां तक आ गए हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना